आ, विमल मंडल जी अपना हाथ काट लिए हैं। अब उनके परिवार वालों के साथ आप लोग कैसे खड़े रहेंगे? आज तक बिहार में किसी ने अपना हाथ जो है भ्रष्टाचार के खिलाफ काटा था क्या?
नहीं नहीं काटा।
किसी ने काटा था क्या?
जी नहीं।
नहीं काटा था। और हमारे अंदर भी वो हिम्मत नहीं है कि हम लोग अपना हाथ भ्रष्टाचार के खिलाफ काट लें।
तो आज हम सबके सामने में कह रहे हैं, मेरा छः महीना का सैलरी जो होगा वो हम विमल मंडल के परिवार को देंगे। और
ताली बजाइए लोग, ताली बजाइए लोग। ये देखिए, ये रोड है, दो साल पहले इसी रोड को बनवाया गया था और ये पूरा रोड जर्जर हो चुका है। हालांकि आप यहाँ की जिला परिषद नहीं है, आप यहाँ की जिला परिषद है। अभी गाड़ी कहाँ है?
आ, अभी तो आप रोक दिए उधर तो हम भी वहीं रोक दिए।
मतलब आने का रास्ता है नहीं है तो ये बोलिए ना।
नहीं है।
जब मैं देखी आपका वीडियो में देखी कि इनका ये भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ते लड़ते 2017 से लेकर अभी तक लड़ते लड़ते उनका काम पूरा नहीं हुआ। हर जगह उन्होंने आवेदन दिया, ये काम नहीं होने के कारण उन्होंने अपने हाथ की आहुति दे दी।
अभी हमारे दोनों बगल दो जिला परिषद हैं और दोनों जीती हुई हैं, सही है कि नहीं है? और दोनों के हिम्मत का दाद देना पड़ेगा कि इतना झगड़ा होने के बावजूद सुबह से लेके अभी तक ये लोग टिकी हुई हैं, क्योंकि दो ही जनप्रतिनिधि यहाँ पे जब से मैं आया हूँ तब से पहुँचे हैं, उसके अलावा कोई जनप्रतिनिधि नहीं आया। हालांकि दोनों लोगों से हॉट टॉक हुआ और बहुत हॉट टॉक हुआ, फिर भी ये लोग उसी समय से टिके हुए हैं। अब इन लोगों से और हॉट टॉक होने जा रहा है। <laughs> कैसा महसूस कर रही हैं?
हाँ, हमको तो बहुत ही अच्छा लगा, इसलिए कि जो जनप्रतिनिधि है उसको सब चीज़ सुनने का शक्ति होना चाहिए, तब वो हुआ जनप्रतिनिधि।
अच्छा चलिए ठीक है, सब कुछ सुनने का शक्ति होना चाहिए, सही है कि नहीं है?
जी सही है।
चलिए अब दोनों आदमी बैठ जाइए, थोड़ा सा थोड़ा सा बैठ जाइए। ये देखिए, ये रोड है, दो साल पहले इसी रोड को बनवाया गया था और ये पूरा रोड जर्जर हो चुका है। हालांकि आप यहाँ की जिला परिषद नहीं है, आप यहाँ की जिला परिषद है। आप लोग इस रोड का मरम्मती और साथ ही साथ जो मेन रोड है, इस गांव में घुसने का रास्ता नहीं है, उस पर कैसा काम कीजिएगा?
देखिए, जो मेन रोड है आ, वो रोड के लिए तो हम आवाज़ उठाए हुए हैं और वो रोड मेरे कार्य क्षेत्र में नहीं आ रहा है। हाँ, इतना कर सकते लेटर तो अभी आपका ये लेटर लिखने तो अभी आपके सामने में लिख देंगे।
लेकिन लेटर लिखिएगा ना।
और जो जिला पदाधिकारी है, डीएम महोदया, उसको भी लिखेंगे।
अच्छा ये बताइए कि ये रोड का निर्माण, रोड का निर्माण सही हुआ है कि गलत हुआ है?
ये तो देखने से ही पता चल रहा है कि गड़बड़ हुआ है।
गलत हुआ है कि सही हुआ है?
जी गलत हुआ है।
आ, दो दो जिला परिषद है यहाँ पे। और चलिए, दोनों रोड के बगल में मिट्टी भरना होता है और मिट्टी भी नहीं भराया है, इस पे क्या कहना चाहती है?
आ, उसके लिए जो ये काम किए हैं और पदाधिकारी से भी इसका जो है हम शिकायत करेंगे।
अच्छा, आप लोगों का गाड़ी है कहाँ?
आपका गाड़ी कहीं रहे, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि मेरा गाड़ी इनके दरवाजे तक, विमल मंडल जो है उनके दरवाजे तक आए हुए थे। जिस रोज घटना घटी है उसके सेकेंड रोज।
नहीं अभी अभी गाड़ी कहाँ है?
आ, अभी तो आप रोक दिए उधर, तो हम भी वहीं रोक दिए।
मतलब आने का रास्ता है?
नहीं है,
नहीं है तो ये बोलिए ना आप रोक दिए आप रोक दिए। ये देखिए ये एकदम मतलब कि भविष्य की अब छोड़ दीजिए। अच्छा ये बताइए आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम पूनम कुमारी, मैं सुपौल जिला त्रिवेणीगंज क्षेत्र संख्या
कहाँ से आई हैं आप? अच्छा वहाँ से यहाँ पे क्यों आई हैं विमल मंडल के घर पे?
जब मैं देखी आपका वीडियो में देखी कि इनका ये भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ते लड़ते 2017 से लेकर अभी तक लड़ते लड़ते उनका काम पूरा नहीं हुआ, हर जगह उन्होंने आवेदन दिया, ये काम नहीं होने के कारण उन्होंने अपने हाथ की आहुति दे दी।
काम नहीं होने के कारण उन्होंने अपने हा, हाथ की आहुति दे दी। अच्छा ये बताइए आज तक बिहार में किसी ने अपना हाथ जो है भ्रष्टाचार के खिलाफ काटा था क्या?
नहीं, नहीं काटा।
किसी ने काटा था क्या?
जी नहीं।
नहीं काटा था। और हमारे अंदर भी वो हिम्मत नहीं है कि हम लोग अपना हाथ भ्रष्टाचार के खिलाफ काट लें। इनके पति देव हैं यहाँ पे, क्या नाम हुआ आपका?
रंजीत कुमार पासवान नाम है मेरा।
अच्छा कहाँ से आए हैं आप?
हम मेरा घर है चरनई छातापुर सुपौल है। आ, मैडम चुनाव लड़ी है वहाँ से जीती है त्रिवेणीगंज छः संख्या पच्चीस से वहाँ से।
अच्छा कैमरा के सामने आप दोनों हैं, पति पत्नी दोनों हैं। आप लोग अपना क्षेत्र में ईमानदारी पूर्वक काम करते हैं कि नहीं करते हैं? क्योंकि आप जैसे बोलिएगा हम ऐसा काम करते हैं, गलत काम करते होंगे तो लोग कमेंट करेंगे। बताइए।
सबसे पहले तो हम अपने बारे में बता देते हैं सर, हम लोग निम्न परिवार से हैं, ठीक, या वैसे तो यहाँ बोलने से बहुत कोई दूसरा नज़र से भी देखने लगे, हो सके निम्न परिवार को दूसरा तरह से देखा जाता है। जिला परिषद के पद को हमारे क्षेत्र में गालिया से बात कर, लॉकडाउन में जब हम घर पे रहना शुरू किए, मैडम 2018 में पीडीएस विक्रेता बनी, तो अपने में विचार किए कि जब दुख सुख में मान के चलिए सबका सब प्रतिनिधि का नाम लिया जाता है, उस समय जिला परिषद का नाम जैसे ही आता आता था, क्षेत्र में जनता इस पद को गाली से बात करते थे।
अच्छा क्षेत्र के लोग कैसा महसूस करते हैं आप जब से जिला परिषद बने हैं?
सर हम तो मान चलिए तीसरा चरण में अपने प्रखंड होम प्रखंड से चुनाव लड़े थे, जहां से 220 वोट से हार गए, और त्रिवेणीगंज गए जहां लाख मना करने के बावजूद भी हम लोग हिम्मत के बदौलत दूसरा प्रखंड गए लड़ने, वहां से चुनाव जीते हुए हैं। और अब महसूस जहां हारे हैं वो सब भी काफ़ी।
अच्छा त्रिवेणीगंज से आप चुनाव जीती हैं, आप अच्छा काम करती हैं कि नहीं करती हैं?
जी, ये मेरे कहने से तो नहीं होगा, ये क्षेत्र की जनता ही बताएगी।
और क्षेत्र की जनता आप लोग बताइएगा कि ये मैडम अच्छा काम करती हैं कि नहीं करती हैं। अगर अच्छा काम करती हैं तो इनका साथ दीजिए लोग, गलत काम करती हैं तो कमेंट कीजिए लोग कि ये अच्छा काम क्यों नहीं करती है। अच्छा आपके क्षेत्र की जनता के बारे में आप क्या कहना चाहती हैं? भगवान है जनता।
देखिए, जनता को भगवान आप कहवाइएगा सो नहीं है, हम कहेंगे नहीं, वो जो है वो सही में भगवान है।
हम कहेंगे।
वो चाहते हैं आज प्रधानमंत्री जो भी हैं संवैधानिक पद पर, वो सब ये जनता के बदौलत है।
अच्छा, आप जिला परिषद है, यहाँ की लोकल जिला परिषद रोड कब बनवा रही हैं?
Main road main road main road के लिए जितना जल्दी हो सकेगा उसके लिए हम लोग जो है अनशन पर भी बैठेंगे, ब्लॉक से लेकर के जिला तक। और यदि समय पड़ा तो माननीय मुख्यमंत्री के पास भी हम लोग को जो है आवेदन देना पड़ेगा, जो भी करना पड़ेगा उसके लिए हम तैयार हैं।
और चलने लायक कब तक हो जाएगा ताकि जो है इनके घर तक जो है गाड़ी आ जाए?
वो हम जो है अपने स्तर से दो रोज़ में ठीक करवा देंगे।
जेसीबी लगा अपने स्तर से ये दो रोज में जेसीबी लगा के ठीक करवा देंगी। हालांकि इनके कार्य क्षेत्र में वो रोड नहीं आता है, वो रोड जो है दूसरे किसी के कार्य क्षेत्र में आता है और जिसके कार्य क्षेत्र में आता है वो ईमानदारी पूर्वक नहीं काम किया था। 2014 में पास हुआ, उसके बाद से सिर्फ और सिर्फ उस पर पैसा खाया गया। आ, विमल मंडल जी अपना हाथ काट लिए हैं, अब उनके परिवार वालों के साथ आप लोग कैसे खड़े रहेंगे?
आ, उनके साथ जो है ना हम 24 घंटा खड़े हैं और आज आपके सामने हम कह रहे हैं, आप बोले कि हम एक लाख रुपया दे रहे हैं। देखिए, एक लाख से आप आजकल के समय में कोई वैल्यू नहीं है, है लेकिन जीवन नहीं चलेगा, लेकिन आप दिए वो बहुत बड़ी बात है। तो आज हम सबके सामने में कह रहे हैं, मेरा छः महीना का सैलरी जो होगा वो हम विमल मंडल के परिवार को देंगे। और
ताली बजाइए लोग, ताली बजाइए लोग। आ, आ, ये बता दीजिए एक महीना का सैलरी कितना है?
नहीं, वो जानने का हक आपको नहीं है।
वो तो हम आरटीआई से पता कर लेंगे।
वो कर, आप करिए, लेकिन जान के क्या करिएगा। जो सैलरी है हम वो छः महीना का दे रहे हैं और उसके बावजूद भी हम दिन रात उनके साथ हैं। आप आते आते आइएगा और हम जो है आपके आज आए और हम तीन रोज ये लगा करके आए हैं। और मेरा भाई और मेरा परिवार रोज जो है, हाँ, हम जो है जनरल सीट से जीते हैं।
आप पुरुष वाला सीटवा से जीती है ना? पुरुष वाला सीटवा से जीती, भारी पड़ गई होंगी। जनरल सीट से जीती है और सभी पुरुषों पे महिलाओं पे भारी पड़ के जीती है, चूंकि बोलने में तो ये किसी को सही है कि नहीं है?
जी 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 जी।
चलिए ठीक है, बाकी इन दोनों का प्रयास और हमारा ये प्रयास कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और विमल मंडल जी के लिए आप लोग क्या कर सकते हैं और कैसे बिहार से भ्रष्टाचार ख़त्म किया जाए, इसके बारे में भी आप लोग राय ज़रूर रखना। जय हिंद।